Hello everybody, welcome to ARHAAN ENTERTAINMENT. तो यार इस वीडियो में मैं कोई भी चापलूसी नहीं करने वाला कोई, बट मैं एक सच बात बोलूंगा कि देखो ट्रेलर अच्छा है, एंटरटेनिंग है, लेकिन इसमें नया क्या है? सिर्फ Akshaykumar का लुक, और लुक भी पूरी तरह से आप लोग नया नहीं है, बस वो एक पत्थर की आग डालने से कोई नया लुक नहीं बन जाता है। उसके अलावा Akshaykumar को हम लोग इस तरीके से दाढ़ी के लुक में बहुत बार बहुत सारी मूवीज में देख चुके हैं, तो कुछ अलग हटके नहीं है बता। और हाँ, अगर ये नया लुक चलो मान भी ले इसको नया लुक है, लेकिन उसके अलावा मूवी की जो कहानी है उसमें क्या नयापन है। साला 2014 की एक तमिल मूवी का रीमेक है, और वो साला तमिल मूवी भी ओरिजिनल नहीं थी, वो भी एक कोरियन मूवी से इंस्पायर हुई थी। और हद तो तब खत्म हो जाती है, उस तमिल मूवी का भी तेलुगु में रीमेक बना है, तेलुगु तो छोड़ो कन्नड़ा में भी रीमेक बना है। यानी कि ये वो चड्डी है जिसके अंदर इतने सारे छेद हो चुके हैं, फिर भी उसको घस घस के पहना जा रहा है। और अब फाइनली Akshaykumar ने भी उस चड्डी को पहन लिया, अब वही चड्डी ऑडियंस के मुंह पे पिनाने वाले हैं। मैं इतना ही बोलता हूँ कि यार Bachchhan paandey के कैरेक्टर को जब तुम लोग इतना खूंखार बता रहे हो, इतना भौकाल उसमें बता रहे हो, तो इस कैरेक्टर को लेके आप लोग एक आर रेटेड मूवी जहाँ पर हमें एक ओरिजिनल कहानी देखने को मिलती थी, यार कितना अच्छा होता। क्योंकि आज की ऑडियंस जो है, इंडियन ऑडियंस की बात कर रहा हूँ मैं, फॉरेनर को छोड़ो, इंडियन ऑडियंस भी आज की डेट में आर रेटेड मूवीज देखना चाहती है, पसंद कर रही है। और देखो आप लोग कितनी हॉलीवुड मूवी जो आर रेटेड मूवीज है वो इंडिया में कितना पसंद की जा रही है। तो फिर आप लोग bachchan paandey कैरेक्टर को क्यों ना आर रेटेड बनाए थे? तुम लोग ने एक ऐसी मूवी बनाई जिसमें आपको वॉयलेंस भी देखने को मिल रहा, कॉमेडी भी देखने को मिल रही। तो यानी कि एक फैमिली अपने बच्चों को लेके जाएगी तो ऐसा बाप अपने बेटे के हाथ पर ऐसा हाथ रखेगा, बोलेगा यार अभी वॉयलेंस चल रहा है बेटा मत देख, फिर ऐसा कॉमेडी सीन में हाथ हटाएगा, फिर बच्चा देखेगा, फिर वॉयलेंस है तो ऐसा देखेगा। ये कोई बात हुई यार? कोई एक ऐसी तो मूवी बना जिसको देखकर हम ऑडियंस को लगे हाँ भाई Bollywood वाले ने कुछ किया। यार वही रीमेक, वही रीमेक, वही रीमेक, ये क्या है? और रीमेक बनाने से एक चीज़ तो गारंटी हो जाती है कि 50% वहीं पे मूवी हिट हो जाती है, क्योंकि ऑलरेडी उस पर्टिकुलर कहानी को ऑडियंस ने पसंद की है। तो वही सेम कहानी को लेकर एक मूवी बनाएंगे और एक सुपरस्टार को ले लेंगे तो 75% तो काम हो गया, बचे हुए 25% तो वो बिके हुए रिव्यूअर्स है, वो लोग झूठी तारीफ करके उस मूवी को ऊपर चढ़ा देंगे। यार शर्म करो यार, कुछ तो शर्म करो। Akshaykumar में भी वो कैलिबर है और Bollywood में भी इतना पैसा है कि वो लोग अच्छी यूनिक मूवी बना सकते हैं, तो वो क्यों नहीं बना रहे? क्योंकि आप लोग इस तरीके के रीमेक को जम चढ़ के तारीफें तारीफों के पुल लगा रहे हो, तो फिर तो हो गई ना। मुझे इस पर्टिकुलर मूवी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, Bachchhan Paandey का ट्रेलर फुल टू एंटरटेनिंग है, लेकिन for me nothing is new in this particular movie. और इस तरीके की मैंने एक्शन कॉमेडी पे बहुत सारी मूवी देखो, साला Bollywood में ही देखा हो, तो ये मूवी देखने का मुझे कोई रीज़न समझ में नहीं आ रहा। हाँ, अगर कोई मूवी रिलीज़ नहीं होती और मुझे मजबूरन Bachchhan paandey जाके देखना पड़े, कोई फ्री में टिकट है तो मैं देखूंगा, अदरवाइज तो एज एन ऑडियंस क्या है, क्यों तारीफ कर रहे हो?
कि ये तुम्बाड़ है, क्या न्यूटन है, कौन सी पिक्चर है जिसके लिए तुम लोग इतना तारीफ कर रहे हो? Akshaykumar sir as an actor गजब के, मतलब उनके जो एनर्जी लेवल है वो किसी भी कैरेक्टर को अलग लेवल पे लेके चले जाते हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर पर्टिकुलर मूवी में जब वो एक अलग हटके कैरेक्टर कर रहे तो फिर Akshaykumar ने क्यों नहीं कहा कि भाई इसको रीमेक क्यों बना रहे, इस कैरेक्टर को लेकर हम लोग कुछ नया बनाते, लेकिन मुझे भी करने में अच्छा लगे, ऑडियंस को भी देखने में अच्छा लगे। यार मैं तो इतना बोलूँगा कि ट्रेलर देखकर I was disappointed यार। पहले जब अनाउंस हुआ तभी मुझे लगा था कि यार रीमेक क्यों, लेकिन अब तो ट्रेलर के बाद तो मुझे पूरी तरह से बहुत निराशा हुई है। और I hope कि ये मूवी चले, क्योंकि किसी का भी पैसा लगता है, किसी की मेहनत लगती है। लेकिन मैं ये होप करूँगा कि यार फ्यूचर में शायद हमें ऐसे कैरेक्टर को लेकर कोई आर रेटेड मूवीज़ बनाए, कुछ ओरिजिनल मूवी बनाए जो मज़ा आ जाए। तो यार पंकज त्रिपाठी सर और संजय मिश्रा सर, ये दोनों पर्सनली मेरे फेवरेट है, और वो किसी मूवी में होना तो यार वो एक अलग ही मज़ा आया था। और इस पर्टिकुलर मूवी में भी उनको देख के बहुत अच्छा लगा। और हाँ, Arshad Warsi one of the most underrated actors of Indian cinema, that's for sure. क्या लगता है Bachchhan Paandey इस पर्टिकुलर मूवी के ट्रेलर को लेकर आपको क्या लगता है मूवी कैसे चलेगी, और हाँ इस कैरेक्टर को लेकर वो लोग को कुछ नया करना चाहिए था कि नहीं, वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बस अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.